गुद मॉनिंग दियर स्टुडेंट्स तुडेय विल डू एक्सराइज थ्री और फॉर ओफ चैप्टर नंबर सीक्स मल्टिप्लिकेशन ओके कोशन नंबर वन देखे बेटा के हैं मल्टिप्लाइ दा फॉलोविंग ओके वी राइट हीर सम्कॉशन्स एंड सॉल्विट इस वन्स प्लेस टेंस हंड्रेट ओके 48 को हम किसे मल्टिप्लाइ करेंगे 9 से हम 9 को पहले 8 से मल्टिप्लाइ करेंगे 9 8 जा 72 72 का 2 यहां पर राइट करना है और 1 आपने carry forward कर देना ठीके बटा और 9 4 जा कितने होते हैं 36 और 36 में 7 को प्लस करेंगे तो क्या आएगा 43 ओके बटा सेम नेक्स्ट कोशन देखी बटा क्या है 947 को किसे मल्टिप्लाइ करना है 3 से 3 7 जा 21 21 का 1 यहां पर as this और 2 carry 3 4 जा 12 12 में 2 को प्लस करेंगे 14 ओके बटा next 1 carry as this 3 को 9 से 27 और 27 में 1 को प्लस करेंगे 28 तो हमारे पास answer आजाएगा 2841 ओके बटा तो exercise 3 में बटा आपके पास इस type से question है वो आपने ऐसे solve करने है ठीके बटा अब exercise 4 में देखो बटा simple as this ऐसे ही है multiply the following this is one place 10 100 and 1000 अब हम इस नंबर को 2311 को किसे multiply करेंगे 2 से अब 2 को 1 से multiply करेंगे 2 2 को 2 से multiply करेंगे 2 2 को 3 से multiply करेंगे 6 और 2 को 2 से multiply करेंगे 4 ओके हमने इस same नंबर को पूरे नंबर के साथ multiplication करने होती है ठीके बटा exercise 4 में आपका फस्ट पार इस टाइप से है और एक आपके पास statement वाला कोशिन है वो मैं आपको बता देती हूँ the school library has 8 cupboards each cupboards has 1055 books find the total number of books in the library अब हमें क्या करना है बटा total number of books बताने है कि library में कितनी है ओके बटा the school library कितनी है school library में कितने cupboards है 8 और total number of books कितनी है 1055 तो we write here total number of books in the library total number of books कितनी है बटा 1055 और total cupboards कितनी है 8 तो आप cupboards यहाँ पे write करोगे और इन दोनों को क्या कर दोगे multiply कर दोगे आप यहाँ पे answer ऐसे लिखोगे बट side में multiply करोगे 8 को 5 से multiply करेंगे 40 0 40 की 0 यहाँ पे write की 4 आगे forward कर दिया 8 5 जा 40 40 में 4 को plus करेंगे 44 और यहाँ पे 0 से तो करेंगे यहाँ पे 44 और 8 को 1 से करेंगे 8 तो आपने इस टाइब से यह वले questions को solve करना है ठीक है बटा तो exercise 3 और 4 आप इस टाइब से solve करोगे ठीक है तो अगर फिर भी किसी बच्चे को कोई doubt है you ask me okay thank you have a nice day